नमस्कार दोस्तों, तो आज हम बात करेंगे 5 Marks के questions की, कुछ ऐसे questions जो आपके एग्जाम में 100% आते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि ऐसे कौन से प्रश्न हैं जो आपके एग्ज़ाम में 5 Marks के रूप में आ सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा दोस्तों कि देखिए, कोई भी जो प्रश्न है वो 5 Marks का सीबीएसई में नहीं आता है, ठीक है। यानी कोई भी जो अकेला प्रश्न होगा, ठीक है, अकेला समझ रहे हैं, कोई भी जो ऐसा प्रश्न है जो 5 Marks का आप समझते हैं वह एक्चुअली 5 Marks का नहीं होगा। आपको यहाँ 5 Marks में 3 questions मिलेंगे एक साथ, ठीक है, या फिर आपको जो है कि 5 Marks में 5 questions मिलेंगे, ठीक है। तो इस तरह से जो है कि आपको 5 Marks लेने पड़ेंगे, यानी कि आपको एक सिंगल क्वेश्चन नहीं मिलेगा कोई भी 5 Marks का, आपको questions मिलेंगे 3 या फिर 5, 5 Marks का तभी होगा, ठीक है। तो यहाँ पर अब क्या-क्या आ सकता है, तो सबसे पहले मैं आपको केमिस्ट्री से शुरू करता हूँ। फर्स्ट चैप्टर में बहुत कम चांस होते हैं आने के। सेकंड चैप्टर में जो है 5 Marks का क्वेश्चन बनता है, और वो कहाँ बनता है, तो वो बनेगा यहाँ से, कि ये आपके जो जितने भी केमिकल्स हैं, यानी कि जो रसायन, साधारण नमक से रसायन बनते हैं, जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड, विरंजक चूर्ण, बेकिंग सोडा, ठीक है ना, धावन सोडा, धोने वाला सोडा और प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो इन पांचों से एक प्रश्न बन सकता है जो कि आपके एग्ज़ाम में आपको 5 Marks देने में हेल्प करे। तो दोस्तों इसमें आप क्या करेंगे, सबके कॉमन नेम याद करेंगे, जो ये कॉमन नेम है। उसके बाद इनके केमिकल नेम याद कीजिए, मैंने सब बता रखा है, वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, वहाँ पर जाके देख लीजिए, ठीक है। उसके बाद इनके यूज, कम से कम 3 यूज इनके याद रखने हैं आपको, ठीक है। बस आपको 5 Marks आराम से मिल जाएंगे। और एक बात, इन सब में, ठीक है, कुछ वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं। देखिए ये हाइड्रेटेड, हाइड्रेटेड कंपाउंड्स, यानी कि कैल्शियम सल्फेट, ये कॉपर सल्फेट, 5H2O, और यहाँ पर आप देखेंगे Na, मतलब इन सब में क्या है, ये सब हाइड्रेटेड है, इन सब में ना जल के अणु होते हैं। तो आपसे अगर ये पूछे तो आप ये 3 जरूर याद करें, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, इनमें से क्वेश्चन आता ही आता है लगभग लगभग, क्योंकि किसी भी क्रिस्टल का जो कलर होता है ना, रंग होता है, वो इन्हीं जल के अणुओं के कारण होता है, ठीक है। तो इसे याद रखें। कॉमा नहीं है यहाँ, गलती से इसने लगा रखा है कॉमा, आपको पहले बता दूं, ठीक है। यहाँ कॉमा नहीं होता है, ये गलती से लिखा है, ये यहाँ पे डॉट होगा, डॉट, ठीक है। यानी अगर हम फॉर्मूला लिखेंगे तो हम लिखेंगे C U S O four dot five H two O, ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। तो इसे याद रखिएगा। तो एक तो ये हो गया सेकंड में से, ठीक है।
अब बात करते हैं कि थर्ड, थर्ड चैप्टर में से कौन सा आ सकता है। तो जो मेटल नॉन मेटल वाला है, यहाँ भी 5 Marks का क्वेश्चन बनता है, और यहाँ पे जो बनेगा 5 Marks का क्वेश्चन वो आपका ये हो सकता है, ये अभिक्रियाशीलता श्रेणी पर, ठीक है। ये जो यहाँ पर है ना धातुओं का निष्कर्षण अयस्क वाला, यहाँ से आपका बन जाता है 5 Marks का एक प्रश्न, ओके। यानी अयस्कों का सांद्रण जो लिखा हुआ है यहाँ से कि यहाँ पे, अ, कई प्रकार से जो है कि आप धातु को निष्कर्षित कर सकते हैं, ठीक है। तो एक तो सल्फाइड अयस्क और दूसरा कार्बोनेट अयस्क, जिसमें दो प्रोसेस होते हैं ना, भर्जन और निस्तापन। इनमें अंतर याद कर लीजिएगा, 100% वाले सवाल हैं ये, पहले बता रहा हूँ आपको, ठीक है। तो यहाँ पर जो बनेगा वो ये है, देखिए कि कैसे कैसे निकलते हैं, कैसे निस्तापन होता है, कैसे, ठीक है। ये दे रखा है निस्तापन और भर्जन, ऊपर भर्जन होगा, हम्म, भर्जन और फिर गैंग। तो इन सबको मिला के एक प्रश्न बनता है 5 Marks का। वहाँ पे आप जो है कि अच्छी तरह से इसको प्रिपेयर कर लें, ठीक है। और ये प्रश्न बहुत बार आया है, देखिए मैं आपको पहली बार बार बताता रहता हूँ, मैंने पीछे ही बताया था कि एक ऐसा प्रश्न है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। धातु के निष्कर्षण में इसको बोलते हैं कॉपर का परिष्करण, ठीक है, विद्युत अपघटनी परिष्करण कहलाता है, जिसमें 100% शुद्ध धातु प्राप्त की जाती है, ठीक है। 100% यानी निन्यानवे पॉइंट नाइन नाइन प्रतिशत शुद्ध धातु प्राप्त करने के लिए उसका हम क्या करते हैं, उसका हम विद्युत अपघटनी परिष्करण करते हैं। परिष्करण याद रखिएगा, विद्युत अपघटनी परिष्करण, ठीक है। तो इसको अच्छी तरीके से आप कर लीजिएगा, ओके। उसके बाद हाँ, इसी में सबसे इंपॉर्टेंट है 3 Marks में आ जाता है, वो मैं बता देता हूँ आपको। देखिए 5 Marks में यहाँ से भी प्रश्न बनता है कि संक्षारण की जो विधियाँ हैं वो लिखनी है आपको। तो संक्षारण क्या होता है उसे याद कर लीजिए, और कैसे कैसे उसको बचाया जाता है उसके प्रोसेस, ठीक है, कि संक्षारण सुरक्षा कैसे की जाती है। तो संक्षारण से सुरक्षा के लिए आपके पास कुछ उपाय हैं, ठीक है, कि यशद लेपन यानी, ठीक है, इस पर परत चढ़ा देते हैं दूसरे धातु की, उसके बाद से मिश्र धातु बनती है। मिश्र धातु में ये सारे आ जाएंगे, आपको इसको जरूर याद रखिएगा। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है मिश्र धातु, ये सारी कौन सी मिश्र धातु किससे बनी है, जैसे इस्पात हो गया, स्टील हो गई, वो लोहा, निकल और क्रोमियम से मिलकर बनती है, ठीक है। तो ये यहाँ से एक पा-, 5 Marks का क्वेश्चन आता है, एक तो ये हो गया। अब अगले में मैं आता हूँ यहाँ पर, इस वाले में कहाँ गए, हाँ यहाँ पे चौथे में। तो यहाँ फोर्थ वाले में आपके पास जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे इंपॉर्टेंट वो है, यहाँ पे हम पीछे चलेंगे, समजातीय श्रेणी वाला, ठीक है। ये ऐसे 3 Marks में पूछा था, 5 Marks में नहीं बन पाता है, तो इसे भी आप कर लीजिएगा, लेकिन 3 Marks में आ सकता है। वो मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा 3 Marks की। 5 Marks में अब यहाँ पे जो आपको मिलेगा, मैं साफ बता रहा हूँ, इसमें कई प्रश्न मिल के बनते हैं, ठीक है ना, एक अकेला नहीं बनेगा। एक तो ये मस्ट है, ये प्रश्न अगर एग्जाम में नहीं आया तो समझो पेपर ही नहीं पूरा हुआ, ठीक है, ये आता ही आता है, तो इसको तो आप कर ही लीजिएगा। और इसके बाद ये, ये वाला हो गया, और एक इधर एस्ट्रीफिकेशन, दो रिएक्शन मिलके बनती है, ठीक है, आपको पहले बता रहा हूँ। एक ये निर्जलीकरण अभिक्रिया वाली, एक ये हो गया, मतलब इनको मिला के बनेगा आपका 5 Marks का क्वेश्चन। और एक ये, ठीक है, एस्ट्रीफिकेशन वाला, एस्ट्रीकरण वाला, ओके। तो अगर आप इनको मिला दोगे तो ये बन जाएगा 5 Marks का क्वेश्चन। तो इन तीनों को आप अच्छी तरह से रख-, याद कर लीजिएगा प्लीज़, पहले बता रहा हूँ आपको, ठीक है। उसके बाद जो है ये क्षार से अभिक्रिया, साबुनीकरण अभिक्रिया, ये भी जो है कभी-कभी 5 Marks के अंदर जोड़ के आ जाती है, ठीक है। मतलब इसमें जो रिएक्शन है ना, जितनी पहले बोल रहा हूँ मैं आपसे, जितने रिएक्शन है उनको लिख लिख के याद कर लीजिए, क्योंकि 5 Marks का या 3 Marks का क्वेश्चन आपका बनेगा ही बनेगा, ठीक है। फिर यहाँ पर नीचे जो कभी-कभी 5 Marks में पूछ देता है वो होता है साबुन और अपमार्जक में अंतर, ठीक है, विद डायग्राम, यानी कि डायग्राम आप याद करके जाएं और दोनों में अंतर लिखें, ठीक है। ये कैसे कैसे साबुन वर्क करता है, इसको मिला के 5 Marks का कभी-कभी आता है, ठीक है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। तो 4 चैप्टर के यानी केमिस्ट्री के ये हो गए, और एक क्वेश्चन और आपको मिलेगा यहाँ से 5 Marks में, वो ये है, ये टेबल बेस्ड क्वेश्चन होगा एक, ठीक है। 3 Marks में आपको बताऊंगा, लेकिन ये 5 Marks का भी बता रहा हूँ, तो इसको ध्यान रखिएगा। अब दोस्तों यहाँ जो फिफ्थ चैप्टर में 5 Marks में बनता है वो है ये आधुनिक आवर्त सारणी के कुछ गुणधर्म होते हैं, ठीक है, तत्वों के, उनके आधार पे बनता है। तो यहाँ पर है जैसे परमाणु साइज कैसे व-, घटता बढ़ता है, ठीक है, आवर्त में, यानी आवर्त में कैसे घटेगा बढ़ेगा, समूह में कैसे घटेगा बढ़ेगा, और इसके कारण ये, ये है इसके कारण, ठीक है, कारण है ये, तो ये भी याद करना बहुत ज़रूरी है। मैं कह रहा हूँ आपको कि ये तो 100% वाले सवाल है भाई, धात्विक गुणधर्म अधात्विक गुणधर्म, ये तो आपका आएगा ही आएगा, ठीक है। क्यों कम होता है, क्यों बढ़ता है, इसका रीज़न याद करना है आपको, ये रीज़न है, ठीक है, दोनों। तो एक तो ये हो गया 5 Marks का फिफ्थ में से। तो केमिस्ट्री में 5 Marks के आपके हो गए सारे, ठीक है। थोड़ी देर में आपको बताऊंगा कि बायोलॉजी में कौन सा 5 Marks का आ सकता है या फिजिक्स में, ठीक है। फिजिक्स में बताऊंगा पहले, फिर बायोलॉजी में बताऊंगा, ठीक है। शाम तक वेट कीजिए, जितना बताया गया उतना तैयार कीजिए, ठीक है। तो दोस्तों लगे रहिए अपने काम में, और आशा करता हूँ कि आप जो है कि अच्छा परफॉर्म करेंगे इस बार एग्जाम में। और बिल्कुल बिल्कुल छोड़िए मत, मतलब आपको अपनी टे-, टेंशन लेके नहीं काम करना है, जो बताया गया उसको आराम से कीजिए प्रिपेयर, फिर आप खुद देखेंगे कि हाँ भाई अब साइंस जो है बहुत ही आसान लगेगी आपको। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में एक नए 5 Marks के, यूँ कहिए कि।